प्याज किसानों के लिए बड़ी खबर। खबर यह है कि अब एक एकड़ प्याज लगाने के लिए जहां कई आदमी लगते थे और पूरा पूरा दिन लग जाता था, वहीं अब एक आदमी कुछ ही मिनटों में पूरे खेत में प्याज की रोपाई कर देगा। जो किसान थोड़ी बहुत ज़मीन में प्याज की खेती करते हैं, उन्हें तो खैर ज़्यादा परेशानी नहीं होती है, लेकिन जो लोग ज़्यादा क्षेत्र में प्याज की खेती करते हैं, उनको प्याज की नर्सरी लगाने में काफ़ी परेशानी होती है, क्योंकि प्याज की बेड़ को हाथ और खुरपी की मदद से लगाना होता है, जिससे किसान का पैसे के साथ साथ समय भी अधिक लगता है। इस परेशानी से निपटने के लिए बाजार में आ गई है मशीन, जिससे आसानी से प्याज की बुवाई की जा सकती है। प्याज ट्रांसप्लांटर ट्रैक्टर से चलने वाला सेमी ऑटोमेटिक इकाई है, जो एक साथ तीन काम, प्याज की बुआई, उर्वरक लगाना और उसके किनारे किनारे सिंचाई के लिए नाली बनाने का काम करता है। इस मशीन में एक जुताई का फ्रेम, फर्टिलाइजर बॉक्स, उर्वरकों के बहने के लिए नलियां, बीज पौधों को रखने के लिए ट्रे, दो पहिए, खांचा खींचने वाला, बीज पौधों को नीचे ले जाने के लिए फिसलन प्रणाली और चार लोगों तक के बैठने की जगह होती है। मशीन से पौधारोपण करने से पहले खेत की जुताई जरूरी होती है। जब ट्रैक्टर आगे बढ़ता है तो मापक प्रणाली फर्टिलाइजर को ट्यूब में छोड़ती है। खेतों में ट्रैक्टर की गति एक से डेढ़ किलोमीटर प्रति घंटे की रखी जाती है। बीज पौधों को हाथों से उपकरण में बने नलिकाओं में छोड़ा जाता है। मशीन के जरिए दो पौधों के बीच की जगह और पंक्ति को अपनी मर्जी के हिसाब से निर्धारित किया जा सकता है। इस मशीन से अनाज और दालों की बुआई भी की जा सकती है। अगर आप भी इस मशीन को लेना चाहते हैं तो स्क्रीन पर दिए गए नंबर यानी नौ नौ पाँच तीन आठ आठ दो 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 आठ पर व्हाट्सअप कर सकते हैं। Bureau report, market times TV.